नमश्कार बिहारी न्यूज में आपका सवागत है, मेरा नाम निशाओचा है दुनिया में कोरोना वायरस महमारी का प्रकोप अभी खथ भी नहीं हुआ था कि हर महीने नए नए वायरस सामने आ रहे है दुनिया भर के 70 से ज्यादा देशों में कोरोना वाइरस के साथ मिंकी पॉक्स का संक्रमन कह ढा रहा था कि अब चीन में एक नए वाइरस ने दस्तक दे दी है नाम है लेंग्या वाइरस जानवरों और पस्यों से फैलने वाला ये लेंग्या वाइरस की पुष्टी चीन के कुछ शहरों में हुई है इस नए वाइरस को हैनिपा वाइरस के नाम से भी जाना जा रहा है लेकिन फिलहाल लोग इसे लेंग्या वाइरस कह रहे हैं इस नया वायरस के बारे में कहा जा रहा है कि अगर शंक्रमित व्यक्ति की हालत गंफीर होती है तो इसकी वज़े से मरीज की मौत भी हो सकती है लेंग्या वायरस कोई नया वायरस नहीं है इसके पहले प्रकाशित एक रिसर्च में कहा गया कि लंगया वाइरस पहली बार इंसानों में साल 2019 में पाया गया था चीनी मीडिया में छपी खबरों के मताबित विश्यशग्यों को अभी तक लंगया वाइरस के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं मिली है विज्यानिक ये पता लगा रहे हैं कि लंगया वाइरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में कैसे फैल सकता है ताइवान के CDC द्वारा दी गई जानकारी के मताबित लंगया वाइरस के बारे में अभी तक पुष्टी नहीं हुई है कि ये वाइरस human to human transmit होता है हलाकि इस बात से भी इंकार नहीं किया जा सकता है कि ये वाइरस इंसानों में इंसानों से नहीं फैलेगा अब तक हुए सर्वे में ये बात निकल करके सामने आई है कि लंगया वाइरस संक्रमन कुट्तों में 5 प्रतिशत, बक्रियों में 2 प्रतिशत देखा गया है लेंगिया वारस का इंसानों में संक्रमन फैलने का प्रमुक कारण चछुंदर माना जा रहा है लेंगिया वारस के लक्षन को जाना भी बेहत ज़्यादा ज़रूरी है New England Journal of Medicine में प्रकाशित एक सूध में कहा गया है कि चीन में मिले लेंगिया वारस का संक्रमन होने पर मरीज में सबसे ज़्यादा बुखार की समस्या सामने आई है जाच में ये कहा गया कि लेंगिया वारस का आम लक्षन बुखारी है इसके अलावा खासी, ठकान और भूख ना लगने की समस्या भी सबसे ज़ादा सामने आई हैं आप ये भी जान लीजे कि लंगया वारस के प्रमुक लक्षन क्या-क्या है बुखार खासी की समस्या, भूख ना लगना, सिर में दर्द और ठकान होना उल्टी की समस्या, मानस्पेशों में दर्द, ब्लड प्रेसर सेल्स का कम होना प्लेटलेट्स काउंट का कम होना और किटली फेलियर की समस्या भी सामने आई है पहरहाल आप तमाम प्रमुक खबरों को देखने के लिए बिहारी निउस के साथ बले रहे